नमस्कार दोस्तों, हमारी अपनी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, जब से एमपी पुलिस कांस्टेबल का रिजल्ट आया है, MP पुलिस कांस्टेबल के रिजल्ट पर जो है काफ़ी ज़्यादा उंगलियां उठ रही हैं और व्यापम ने दोस्तों एक स्पष्टीकरण जो है जारी किया है। आइए दोस्तों देखते हैं इस स्पष्टीकरण में क्या है। आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ फ्रेंड वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आइए दोस्तों देखते हैं। दोस्तों देखिए, पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा 2020 जनवरी फरवरी 2022 में आयोजित की गई। उक्त की गई उसका प्रथम चरण का परिणाम भी पुलिस मुख्यालय मध्य प्रदेश द्वारा हस्ताक्षरित नियम पुस्तिका के आधार पर ही दिनांक 24 मार्च 2022 को जो है घोषित कर दिया गया है। 6000 पदों के लिए जो है भर्ती हुई थी, पाँच गुना लगभग तीस हज़ार के आसपास अभ्यर्थी जो है शॉर्टलिस्ट किए गए हैं। प्रथम चरण के रिजल्ट के आधार पर सूची उपलब्ध कराते समय यह ध्यान रखा गया है कि रैंडम लिस्ट हो, जिसमें वास्तव में यह पता नहीं लगाया जा सके कि मेरिट में कौन अभ्यर्थी ऊपर है कौन नीचे। प्रथम चरण के रिजल्ट में कट ऑफ कभी नहीं बताया जाता। यह प्रक्रिया 2016-17 के पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा में भी अपनाई गई थी। प्रथम चरण में कट ऑफ या मेरिट लिस्ट के अंक बता देने से फिजिकल टेस्ट की भी शुचिता प्रभावित होने की संभावना रहती है। फिजिकल टेस्ट में क्वालिफाई पाई जाने के आधार पर फाइनल रिजल्ट mppeb द्वारा निकाला जाता है, जिसमें कट ऑफ मार्क्स एवं अभ्यर्थी द्वारा प्राप्त मार्क्स भी दर्शाए जाते हैं। कुछ समाचारों में पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा 2020 के अभ्यर्थियों के परिणाम में कुछ अभ्यर्थियों को पहले क्वालिफाइंग और बाद में जो है not qualifying not qualified अंकित किया होने का उल्लेख किया जा रहा है। इस संबंध में अवगत कराया जाता है कि mppeb द्वारा परीक्षा परिणाम एक ही बार जारी किया गया है। आवेदक स्वयं ऑनलाइन अपना परीक्षा परिणाम देख सकते हैं। यदि किसी भी प्रकार की कोई शंका है तो वे समुचित साक्ष्यों के साथ अपना आवेदन बोर्ड कार्यालय में प्रस्तुत करें, जिससे शंका का समाधान किया जा सके। फाइनल रिजल्ट वर्गवार एवं आरक्षण नियमों के आधार पर होता है। अतः mppeb द्वारा उपलब्ध कराई गई पुलिस आरक्षक भर्ती परीक्षा एवं प्रथम चरण के जारी रिजल्ट में कोई शंका की आवश्यकता नहीं है। mppeb यह आश्वस्त करता है कि परीक्षा नियम पुस्तिका के अनुसार पूर्ण शुचितापूर्वक संपन्न कराई गई है एवं परिणाम भी पूर्णतः फेयर एवं पारदर्शी होगा। तो दोस्तों इसमें यही बोला गया है। मेन बात यह है क्योंकि MP पुलिस के रिजल्ट में बहुत सारे स्टूडेंट द्वारा ये दावा किया जा रहा है कि पहले जो है वो क्वालिफाइंग थे, लेकिन रिजल्ट जो है बाद में आया तो वे not qualifying हो गए। लेकिन दोस्तों व्यापम द्वारा बोला गया है कि ऐसा कुछ नहीं है, हमने जो है एक ही बार रिजल्ट जारी किया है। लेकिन फिर भी यदि किसी स्टूडेंट को ऐसा लगता है, कुछ शंका है, तो वे समुचित जो है साक्ष्यों के साथ अपना आवेदन बोर्ड कार्यालय में प्रस्तुत करें, जिससे शंका का समाधान किया जा सके। और दोस्तों बहुत सारी बातें बोली हैं, जैसे कट ऑफ के बारे में। कट ऑफ जो है बाद में जारी किया जाता है, मार्क्स भी बाद में जारी किए जाते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, ये व्यापम द्वारा जानकारी दी गई है जो मैंने आपको बताई है। धन्यवाद।